हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आपके Deled 4th semester में आपका एक सब्जेक्ट है शांति शिक्षा एवं सतत विकास, उसी की क्लास आज मैं लेकर के आई हूँ। लास्ट क्लास में मैंने आपको शांति कौशल के बारे में जानकारी दी थी और उससे पहले मैंने आपको शांति शिक्षा के बारे में बताया था कि शांति शिक्षा क्या होती है और साथ-साथ बच्चों को इसके बारे में जानकारी देना क्यों आवश्यक है, उससे क्या बदलाव आएगा, क्या चीज़ें रहेंगी, सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ। आज जो टॉपिक मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो है व्यक्तित्व। व्यक्तित्व जो टॉपिक है आप पहले कहीं ना कहीं पढ़ के आए हैं, कहाँ पढ़ के आए हैं तो आपको ध्यान आ रहा हो। फर्स्ट सेमेस्टर में आपका बाल विकास एक सब्जेक्ट था जहाँ आपको पूरा का पूरा व्यक्तित्व टॉपिक मिला था। व्यक्तित्व क्या होता है, उसके सिद्धांत क्या है, उसके विकास को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, साथ साथ उसके परीक्षण के तरीके भी आपके वहाँ थे। यहाँ पर इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, फालतू की चीज़ें नहीं पढ़नी क्योंकि 25 नंबर का पेपर आना है, तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वही हम देखेंगे। क्लास शुरू करती हूँ आपकी, उससे पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि क्लास अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करा करो, साथ साथ लाइक करने में कंजूसी मत किया करिएगा, ठीक है। चलिए, व्यक्तित्व क्या है तो व्यक्तित्व को इंग्लिश में हम बोलते हैं पर्सनैलिटी। बात करें तो व्यक्तित्व जो शब्द है वो पर्सनैलिटी शब्द का हिंदी रूपांतरण है और पर्सनैलिटी शब्द जो है वो लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से बना हुआ है। इस पर्सोना शब्द का मतलब क्या है, मुखौटा या फिर नकाब। जैसे बोलते हैं ना कि आपने तो दो नकाब पहन के रखे हैं, ठीक है, यानी कि व्यक्तित्व एक पर जो है आपका वो अगर सामान्य भाषा में हम बताएँ कि व्यक्तित्व है क्या किसी व्यक्ति का, तो उस व्यक्ति का क्या बोल सकते हैं हम, शारीरिक संगठन ऐड कर सकते हैं, ठीक है, उसके बातचीत करने का तरीका कि किस तरीके से वो दूसरों के साथ बातचीत कर रहा है, कैसा व्यवहार रहता है उसका दूसरों के साथ, उसकी वेशभूषा कैसी है, ठीक है, उसका वेशभूषा कैसी है उसकी, साथ साथ उसके जो कार्य हैं वो अपने कार्यों को किस तरीके से करता है, यानी कि कार्यों को करने का ढंग उसका कैसा है। इन सारी की सारी चीज़ों को अगर हम मिला दें तो क्या बन जाएगा, उस इंसान का व्यक्तित्व बन जाएगा। तो व्यक्तित्व क्या रहेगा किसी व्यक्ति का, उसका शारीरिक संगठन, उसकी वेशभूषा, बातचीत करने का तरीका, दूसरों से व्यवहार कैसे कर रहा है, अपने कार्यों को किस तरीके से कर रहा है, रहन सहन, ये सारी चीज़ें ऐड करके क्या बन जाती हैं, व्यक्तित्व बन जाता है, ठीक है। चलिए, व्यक्तित्व का निर्माण कहाँ से शुरू होता है, तो व्यक्तित्व का जो निर्माण है वो शुरू होता है आपका घर से, यानी कि परिवार से जो है वो व्यक्तित्व का निर्माण शुरू हो जाता है और समाज बालक के व्यक्तित्व के व्यक्तित्व को क्या है, पूर्ण करता है। जो आपका बच्चे, जैसे छोटा बच्चा होता है उसका विकास या उसके व्यवहार का निर्माण कहाँ से शुरू होगा, बर्ताव करने का तरीका कहाँ से शुरू होगा, घर परिवार से ही। जब वो रहता है माता पिता के साथ, अपने दादा दादी के साथ, भाई बहनों के साथ, तो उसका जो व्यक्तित्व है वो वहीं से बनना शुरू हो जाएगा और समाज में आकर के पूर्ण हो जाएगा व्यक्तित्व। ऑलपोर्ट की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, 2020 में ये पूछी गई थी, बहुत अच्छे से इन्होंने डिस्क्राइब किया है व्यक्तित्व को। 2020 में आपका प्रश्न आया था एक कि व्यक्तित्व की कोई एक परिभाषा लिखिए, तो आप कोई भी एक परिभाषा लिख सकते हैं जो आपको तैयार हो।
ऑलपोर्ट ने कहा है कि जो व्यक्तित्व है, व्यक्तित्व उन मनोशारीरिक अवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जो व्यक्ति को पर्यावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करना सिखाते हैं। ऑलपोर्ट के द्वारा क्या कहा गया है कि जो व्यक्तित्व है वो मनोशारीरिक यानी कि मन और शरीर दोनों की जो क्रियाएं हैं उनका एक ऐसा संगठन है जो व्यक्ति को पर्यावरण के साथ सामंजस्य, पर्यावरण के साथ किस तरीके से रहना है, कैसे तालमेल बैठाना है, ये चीज़ सिखाती है। ठीक है, तो मनोशारीरिक है यानी कि मन और शरीर दोनों ही चीज़ें इसमें आ जाएंगी, यानी कि आप मानसिक स्वास्थ्य को भी इसमें ऐड करेंगे, साथ साथ शारीरिक स्वास्थ्य को। जैसे मैंने अभी आपको सामान्य शब्द में बताया था ना, शारीरिक संगठन, वहाँ पर मानसिक संगठन भी आएगा, क्योंकि बातचीत, व्यवहार, ये सारी चीज़ें वहाँ पर नोटिस की जाती हैं। एक आध डेफिनेशन आपको मैं और बता देती हूँ जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। सबसे पहले वैलेंटाइन के अनुसार, तो वैलेंटाइन ने कहा है कि व्यक्तित्व जन्मजात एवं अर्जित प्रवृत्तियों का योग है, यानी कि जन्म से जो भी आपके प्रवृत्तियाँ आएंगी और साथ साथ जो आप समाज में रह करके, परिवार में रह करके सीखेंगे, उन सब का योग ही क्या है, व्यक्तित्व है, वही मिलाकर के व्यक्तित्व निर्मित होता है। गिलफोर्ड ने कहा है कि व्यक्तित्व गुणों का समन्वित रूप है, जो भी गुण आपके होते हैं उन सबका सम्मिलित रूप क्या है, व्यक्तित्व है। ठीक है, जो भी गुण रहेंगे सब मिला करके। आगे हम आते हैं व्यक्तित्व के निर्माण के तत्व, यानी कि व्यक्तित्व का निर्माण करने में कौन-कौन से तत्वों का मुख्य योगदान है। तो दो प्रमुख तत्व हैं यहाँ पर। पहला तत्व है आपका जैविक कारक और दूसरे तत्व होते हैं वातावरणीय कारक। ठीक है, जैविक कारक में कौन-कौन से आएंगे, ये जो कारक मैं आपको बताने जा रही हूँ ये व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक भी हैं। ठीक है, तो जैविक कारक में आपके आएंगे, जैसे कि आपने अभी वैलेंटाइन की डेफिनेशन देखी थी, उन्होंने क्या कहा था कि व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित दोनों प्रवृत्तियों का क्या है, योग है। तो वही यहाँ पर है, जैविक कारक में आ जाएगा सबसे पहले आपका आनुवांशिकता, उसके बाद क्या आ जाएगा, शारीरिक संगठन और स्वास्थ्य, साथ साथ अंतःस्रावी ग्रंथियां। ठीक है, यानी कि आनुवांशिकता भी व्यक्तित्व को प्रभावित करेगी, साथ साथ जो शरीर का संगठन होगा, शरीर का स्वास्थ्य होगा, अगर आप सही से मतलब जो शरीर है वो स्वस्थ है तो व्यक्तित्व का विकास प्रभावित होगा, और शरीर से स्वस्थ नहीं है तब भी क्या होगा, प्रभावित होगा आपका। तो ये आ जाएंगे कारक जो निर्धारित करेंगे। इसके बाद है आपके वातावरणीय कारक। तो वातावरणीय कारक को दो पार्ट में बांटा गया है, प्राकृतिक और सामाजिक। प्राकृतिक में आपका आसपास का पर्यावरण आ जाएगा, ठीक है, जैसे पेड़ पौधे, ये सारी चीज़ें, भौगोलिक परिस्थितियां इसमें ऐड कर देंगे हम। और सामाजिक की बात करें तो इसमें परिवार, माता पिता आ जाएंगे आपके, विद्यालय हो गया, समाज हो गया, जनसंचार के माध्यम हो गया, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी सामाजिक निर्धारक में। आगे आते हैं व्यक्तित्व की विशेषता के बारे में देखते हैं, व्यक्ति-, व्यक्तित्व की विशेषता क्या है, यानी कि अच्छे व्यक्तित्व की विशेषताएं क्या-क्या रहेंगी। तो सबसे पहला है आपका स्वजागरूकता या आत्मचेतना।
स्वजागरूकता और आत्मचेतना आपकी मनुष्यों में पाई जाती है, इसीलिए मनुष्य क्या है, सर्वश्रेष्ठ प्राणी माना जाता है। सर्वश्रेष्ठ प्राणी का स्थान मनुष्य को प्राप्त है, क्योंकि आत्मचेतना या आत्मज्ञान का मतलब क्या है कि स्वयं के बारे में सोचना। आत्मचेतना का मतलब क्या है, स्वयं के बारे में सोचना। स्वजागरूकता यानी कि खुद से जागरूक होना। तो जिससे क्या होगा कि हमें ये पता चलता है कि हमको कैसे समाज में रहना है, किस तरीके से हम व्यवहार करें, कैसे इस समाज के साथ फिट रहें हम, तो वो सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर आ जाएंगी, यानी कि खुद से जागरूक रहेगा वो, अंदर से चीज़ें आएंगी। जानवरों में ये गुण नहीं पाया जाता है, उनके कोई तरीका नहीं होता। ऐसे छोटे छोटे बच्चे हो गए, उनमें भी आत्मचेतना नहीं पाई जाती। किसमें पाई जाती है, थोड़ा सा बड़े हो जाते हैं जब तक। तो आत्मचेतना और स्वजागरूकता क्या रहेगी, जिसमें क्या है कि अपने ही मतलब हम इस चीज़ को स्वीकार करते हैं कि क्या चीज़ें हम करें जो ठीक रहेंगी समाज में, कौन से ऐसे नियम हैं जिनका उल्लंघन हमें नहीं करना चाहिए अगर हम समाज में रह रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी आपकी। दूसरा है निरंतर निर्माण की प्रक्रिया। तो जैसे आप जानते हैं आपके अनुभव हो गए, आपके विचार हो गए, धीरे धीरे परिवर्तित होते रहते हैं, बदलते रहते हैं। वैसे ही व्यक्तित्व भी क्या है, धीरे धीरे कभी ना कभी उसमें चेंजेस आता रहेगा। मतलब जब आप समाज में किसी में रह रहे हैं तो बहुत सी चीज़ें उतार चढ़ाव चलते रहते हैं, तो आपके व्यक्तित्व में भी भाई क्या है, धीरे धीरे परिवर्तित होता रहता है, बदलता रहता है। यही क्या है, निर्माण होता रहता है, यानी कि ये प्रक्रिया जो है वो निरंतर चलती रहेगी। तो ये निरंतर निर्माण की प्रक्रिया रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट है आपका शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य, ये भी इफेक्ट करता है अच्छे व्यक्तित्व की, ये भी विशेषता है आपकी शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, यानी कि अगर आप शरीर और मन दोनों से ही स्वस्थ होंगे तो विकास अच्छा होगा व्यक्तित्व का, व्यक्तित्व अच्छा रहेगा। लेकिन अगर शरीर और मन दोनों से ही स्वस्थ नहीं है, सही नहीं है, तो व्यक्तित्व कहीं ना कहीं प्रभावित होगा, पूर्ण तरीके से विकसित नहीं हो पाएगा व्यक्तित्व। तो ये शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य भी व्यक्तित्व की विशेषता के अंतर्गत आएंगे। दृढ़ इच्छा शक्ति, तो ये तो भाई समझाने की ज़रूरत भी नहीं मुझे पड़ेगी। दृढ़ इच्छा शक्ति का मतलब क्या है कि आपने कुछ अगर ये मतलब ये चीज़ आपने निर्णय कर लिया कि मुझे कोई काम करना है, अब इस काम को करते समय आपके मार्ग में कोई भी रुकावट आ रही है, कोई भी कठिनाई आ रही है, फिर भी आप क्या है संघर्ष किए जा रहे हो कि नहीं मैं ये काम पूरा करके ही छोड़ूंगा। वो जो आपने अपने अंदर दृढ़ इच्छा बना ली कि ये काम मुझे पूरा करना ही करना है, वही क्या है दृढ़ इच्छा शक्ति। तो व्यक्तित्व की एक ये भी आपकी विशेषता है। इसके बाद है निर्देशित लक्ष्य की प्राप्ति, ये भी एक विशेषता है। अगर आपको किसी भी इंसान के व्यक्तित्व का पता लगाना है कि ये किस तरीके का इंसान है, कैसा इसकी कैसी पर्सनैलिटी है, तो उसने अपने जीवन में कौन से लक्ष्य निर्धारित किए हैं, उन लक्ष्य को पूरा करने के लिए वो किस तरीके से कार्य कर रहा है, उसका तरीका, ये सारी चीज़ें क्या है उस व्यक्ति के व्यक्तित्व को निर्धारित कर देंगी। ऐसी उसकी इच्छा शक्ति भी बता देगी कि उसकी, जैसे आपने कोई भी काम डिसाइड किया है, किसी व्यक्ति ने कोई काम डिसाइड किया है, तो वो उस काम को किस लगन से कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मान लीजिए थोड़ी सी रुकावट आ गई, छोड़ दिया, तो वो उसके व्यक्तित्व को डिस्क्राइब करेगा। अब आप खुद से ही ले लो, आपको एग्जाम दे रहे हैं, वहाँ पर अगर नहीं एक बार में क्लियर हो पा रहा है और आप हार मान के बैठ जाओ, आगे काम ना करो, तो क्या होगा फिर, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं, दृढ़ इच्छा शक्ति यही आपकी कहते हैं कि बस लगे रहो, एक बार हार मिली अगली बार मिलेगी सक्सेस, ठीक है।
सामाजिकता क्या रहेगी? तो सामाजिकता का मतलब क्या है कि मनुष्य, हम पता है मनुष्य कैसा है, सामाजिक प्राणी है, समाज में रह रहा है, तो समाज में आने वाले, समाज में वो जितने लोगों से मिलेगा उन लोगों के साथ वो किस तरीके से व्यवहार करता है, कैसी चीज़ें रहती हैं, कैसे उनके साथ संपर्क कर रहा है, ये सब चीज़ें आ जाएंगी सामाजिकता के अंतर्गत। सामंजस्य क्या रहेगा? तो सामंजस्य है जो एक तो सामंजस्य जो आपकी चीज़ है वो दो इसमें रूप लेंगे। सामंजस्य का मतलब है एक तो बाह्य वातावरण के साथ तालमेल बिठाना, बाहरी जो वातावरण है उसके साथ तालमेल बिठाना, साथ साथ जो अंतः वातावरण, अंतः वातावरण का मतलब है जो मन का हमारा जो भी कंडीशन है, मानसिक स्थितियां जो है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती रहती हैं ना कभी-कभी लाइफ में, तो उन सब के साथ तालमेल बिठाना आ जाएगा सामंजस्य में, ठीक है, आंतरिक भी और बाह्य भी। और उसके बाद है एकीकरण। तो जो व्यक्तित्व है केवल एक ही गुण तो होता नहीं है, आपका नैतिकता हो गई, ठीक है, सामाजिकता हो गई, संवेगात्मकता हो गई, ये सारी चीज़ें मिला करके आपका बनेगा। तो इन सब के साथ एक साथ करना ही आपका क्या आ जाएगा, एकीकरण में। मतलब एकीकरण का तात्पर्य है कि व्यक्तित्व का एकीकरण, यानी कि हर चीज़ सारे गुणों को मिला करके, ठीक है। तो आपका ये रहेगा, व्यक्तित्व के गुण हो गए सारे के सारे। व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारकों की बात करें तो परिवार सबसे पहला तो यही है आपका, जहाँ से शुरू होता है, परिवार बहुत प्रभावित करता है। माता पिता के साथ रहना, भाई बहनों के साथ रहना, उनके साथ कैसे व्यवहार कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें इफेक्ट डालती हैं। इसके बाद पास पड़ोस, यानी कि आप यहाँ पे समाज लिख सकते हैं। समाज भी क्या है, हमारे व्यक्तित्व के निर्माण में सहायक है, प्रभावित करता है। अच्छे संगति में, अच्छे समाज में आप रह रहे हैं तो वहाँ पर जो चीज़ें रहेंगी वो अच्छे से रहेंगी, ठीक है। उन्हीं चीज़, क्योंकि हमें पता है एक जब छोटा बच्चा है वो क्या कहे, वो चीज़ों का अनुकरण करता है, जैसा आप करेंगे वैसा ही वही करेगा, ठीक है ना। जैसे आजकल आपने देखा है छोटे-छोटे बच्चे हैं, फ़ोन बहुत जल्दी चलाना सीख जाते हैं, या फ़ोन में ही उनका वही है कि फ़ोन ना मिले तो रोने लगेंगे। तो वो क्यों ऐसा कर रहे हैं कि जो काम हम कर रहे हैं चौबीस घंटे अगर हम फ़ोन पे लगे हुए हैं तो भाई वो भी, उनको भी फिर वही चाहिए। तो वो कर क्या रहे हैं, वो करते हैं अनुकरण, ठीक है। बच्चों का हमें पता है वो क्या करते हैं, अनुकरण करते हैं। उनका जो भी काम वो सीखते हैं वो अनुकरण के द्वारा ही सीखते हैं। तो क्या अगर उन्हें आ, परिवार में एक अच्छा वातावरण मिलेगा, अच्छी चीज़ें मिलेंगी, तो उनका व्यक्तित्व कैसा होगा, वैसे ही होगा, ठीक है। ऐसे समाज में क्या है, समाज की चीज़ें सही होंगी। अगर मान लो आस पड़ोस में क्या है, चोर डकैत रह रहे हैं, ठीक है, चोरी करने वाले लोग, तो वही चीज़ें आएंगी बच्चे में भी, यानी कि उसका व्यक्तित्व भी वैसे ही बनने लगेगा, ठीक है। आर्थिक स्थितियां भी कहीं ना कहीं प्रभावित करती हैं व्यक्तित्व को कि परिवार कैसा है, कमज़ोर अगर आर्थिक स्थिति के वाले उसके परिवार के बच्चे हैं तो उनमें क्या है, थोड़ी सी निगेटिविटी ज़्यादा रहती है ना बच्चों में, और जो थोड़े अच्छे फैमिली वाले होते हैं वो थोड़े पॉजिटिव ज़्यादा रहते हैं। वैसे ऐसा है नहीं, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं ये चीज़ इफेक्ट डालती है कि अगर आप आर्थिक स्थिति आपके परिवार की थोड़ी कमज़ोर है तो वो थोड़ी निगेटिविटी जैसे निराशाएं वगैरह रहेंगी, अरे कुछ नहीं हो रहा, ये सारी चीज़ें। और उसके बाद आपके जनसंचार के जो माध्यम है ये भी व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, जैसे रेडियो हो गया, टेलीविज़न हो गया, पत्र पत्रिकाएँ जो आती हैं।
ठीक है, मान लीजिए किसी टीवी पे ही कोई महापुरुष के अगर बारे में चल रहा है, अभी जैसे गांधी जी के बारे में आ रहा था दो अक्टूबर पे, तो ये सारी चीज़ें क्या बच्चे इनसे सीखते हैं बहुत सारी चीज़ें, ठीक है, वैसे बनने का प्रयास भी करेंगे, उनकी जो अच्छी अच्छी क्वालिटी है वो अपने अंदर लेकर के आएंगे। तो जैसे स्वच्छ भारत अभियान चला है अभी, तो बच्चों में क्या वो चीज़ें आती हैं, तो वही चीज़ें हैं कि आसपास की चीज़ें बहुत प्रभावित करती हैं बच्चों को। तो ये सारे इनके कारक रहेंगे। आज इतना ही रखेंगे, जो व्यक्तित्व के आपके पांच गुण पूछे जाते हैं वो हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.